हेलो गाइज गोग कंक्रेव 2023 में घंशाम सर ने जो सेट अप यूज किया था आज मैंने उस सेट अप को लाइव ट्रेड करके देखा और इजर्ट कैसे थे 0.88 का टार्गेट तो नहीं आया बट पैसा डबल जिसे करने के जिरे मैंने वो सेट अप यूज करके देखा था वो जुरूर हो गया तो चलो मैं आपको थोड़ा सा बताता हूँ यह सेट अप क्या था और इसे कैसे यूज करना था अगर 2PM के बाद 100 points market किसी भी direction में move करती है यह उससे ज़्यादा move करती है तो हमने low और high का एक swing पकड़के एक fifth level draw कर देना जिसमें 0.33, 0.88 और 1.22 levels mark होने चाहिए जब 0.33 level का breakout होगा candle close करेगी 1 minute के time frame पे तो हम trade में enter कर जाएंगे 3-5 PM से पहले होना चाहिए तो जैसे ही यह यहां पर आई market मैंने 39,100 का पी बाय किया 37.15 पैसा के रहा हूं यह तो मैं actually zero था यूज करता हूं फार्स यूज करता हूं फार्स यूज करता हूं तो इस पर आपको वही दिखा रहा होगा जो मैंने यहां इसका बाइंग पैस जो था वो तकरीबन 37.15 के रहा हूं और मैं टार्गेट डबल था कि मैंने इसको 74 करना है तो 74 पे मैं exit करोगा तो जैसे ही मैंने trade execute किया within a span of next 2-3 minutes यह 74 पे चला गया सिंस आज मैंने point rated isrian ही choose किया देखो strategies बहुत होती है बट एक trader का अपना mindset होना चाहिए कि आज Thursday है आज इस strategy को use करने का नुकसान यह होगा कि इनके market sideways चला गया तो मैं option 0 हो जाएगा तो मैंने बहुत चोटा सा stop loss लेके double target target किया था वो मूव तो किया market ने बट उसके बाद इसके बाद यह market sideways हो गया और तकरीबन 89 रुपिस तक गया बट मैं अपने target 74 पे exit किया तो तकरीबन 76 के around यह exit हो चुका हुआ था मेरा और मेरा जो मैंने part profits 20,000 से इस trade को लिया था तो तकरीबन 40,000 के around हो गये तो पैसा double हो गया अब एक mindset जो होता है trader का वो ऐसे होना चाहिए अब क्या था आज जितनी trades हमने price action के basis पे जी head and shoulder pattern बना W बना चार्ट पे तब trade execute की उपर से भी जी नीचे से भी trade, CE buy किया, PE buy किया दोनों जगा पैसे बनाया है क्योंकि आज market price action को बहुत एक अच्छे तरिक्ये से follow कर आई थी यहां पे भी market ने जब एक symmetrical triangle बनाया था यहां पे भी हमने CE buy किया था तो इस point पे भी market ने अपने price action को बहुत अच्छे से किया और वो fake बेकर नहीं प्रूब हुआ, बट एक mentality यह होती है कि अगर thursday या कोई भी दिन आप एक profit book करो तो next trade आपको part profits के साथ जानी चाहिए, आपको complete profits के साथ नहीं कभी भी खेलना चाहिए, इस point पे भी हमने इस point से उसे हमने यहां पे book किया, trailing stop loss माया तकरीबन यहां पे hit twice था, जब यह यहां पे वापिस आया, तो ऐसी mentality लेके चलो, जो सुबह कमा लिया, उसे घर लेके जाना, part profits के साथ trade करना हमेशा second trade, third trade भी आपकी successful रहे थी, जब आप यह करके जाओगे, in case आप क्या करोगे जो सुबह कमाया, वो ही साया, मैं उसे double का risk कर लूँ या quantity अपनी double कर जूँ, thursday या huge profits दे रहे है, हमने अपनी psychology, हमें आचाए profits भी में रहे थे, बट अपने किसी trade में अपनी quantity इस नीचेडी, double नीकी, in fact half ही हम करते गए उसे quantity, और profits के साथ हमने बाकी trades अपनी अपनी एक् maximum आप करोगे, risk तो आप कभी भी market से बाहर नहीं निका ले जाओंगे, लोग आपते हैं 50-50%, 70-70% capital का risk कर देते हैं, एक राख है, तो एक राख से सारे option ही खरीद लेते हैं, तो पैसा एक दिन में, दो दिन में खतम हो जाती है, capital और दुआया market से out हो जाते हैं, फिर कहते है मार्केट नहीं करोंगा, mindset बहुत जूई है, हमने अब 088 का strategy का मतलब यह नहीं होता है, उसे pocket के रही वैडियो, strategy का मतलब होता है, उस पर अपना साथ में knowledge उस तरके, उस strategy को execute करो, तो आप देखो, यह कितना बढ़िया डबल था, चैनल पर like, subscribe, comment कर तो, reach बढ़ाओ चैनल कितना बढ़ाओ उसायाँ से को सiltना बढ़ाओ उसक्तापना, थार